Hello friends, welcome to our YouTube channel E Bole To English. तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है Conjunction. तो चलिए इसका मीन्स क्या होता है इसकी बात कर लेते हैं। तो a conjunction is a word which joins two और more than two words, phrases, clauses और सेंटेंस। यानी Conjunction वह शब्द है जो दो या दो से अधिक शब्दों या शब्द समूहों या वाक्यांशों यानी सेंटेंसेस को जोड़ने का वर्क करता है, उसे हम लोग कहते हैं Conjunction. तो आप लोग याद रखिएगा, Conjunction किसे कहते हैं हम लोग? जो दो सेंटेंस या दो फ्रेजेस या दो क्लॉजेस को जोड़ने का वर्क करता है उसे हम लोग कहते हैं Conjunction. तो चलिए हम लोग इसके कुछ रूल की बात करने वाले हैं और इसमें जितने भी हमारे Conjunction प्रयोग होते हैं उसको हम सारे एक ही वीडियो में कर लेंगे। तो बस थोड़ा वीडियो लेंदी हो जाएगा, थोड़ा बड़ा हो जाएगा, बस आपको वीडियो को इन तक देखना है और हम इसके सारे नियम आपको बता देंगे कि कौन सा Conjunction हमारा किस जगह पर प्रयोग होता है और किस जगह पर प्रयोग नहीं होता है। और मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारा वीडियो ज़्यादा डीप नहीं जाएगा, हम लोग इसका बस ऊपर ऊपर का जो हमारे Airforce में क्वेश्चन बनते हैं आज हम लोग उन्हीं क्वेश्चन के बारे में भी बात कर लेंगे। तो चलिए हमारा इसके कुछ रूल दे रखे हैं। Conjunction के उचित प्रयोग के लिए आवश्यक ग्रामेटिकल जो हमारे रूल्स हैं वो निम्नलिखित हैं। तो चलिए उनकी बात कर लेते हैं। हमारा रूल नंबर फर्स्ट दे रखा है, हाँ, आल्दो या फिर दाओ के बाद येट या कॉमा का प्रयोग होता है। तो आप लोग याद रखिए, आल्दो या फिर दाओ के बाद हमारा येट या कॉमा का प्रयोग कर लेते हैं। या तो हम लोग Conjunction की जगह पर येट लगा देंगे या फिर वहाँ पर कॉमा लगा देंगे। तो आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए इसका example देखते हैं। Although he walked fast yet he missed the train. तो कहीं ना कहीं आप लोग देख पा रहे होंगे हमारा एक सेंटेंस ये दे रखा है और एक दूसरा सेंटेंस हमारा ये दे रखा है और हमारा यहाँ पर आल्दो का प्रयोग हो रहा है और मैंने बताया आल्दो या फिर दाओ का प्रयोग हो रहा है तो हमारे Conjunction की जगह पर जो दो सेंटेंस को ऐड करेगा उस जगह पर येट लगा देंगे या फिर हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पर कॉमा का यूज़ कर लेंगे। तो येट लगा दें या फिर वहाँ पर कॉमा लगा दें। तो although he walk fast yet he missed the train. तो चलिए हम लोग अपना सेकंड रूल की बात कर लेते हैं और हम लोग लास्ट में क्विक रिवीजन भी कर लेंगे। तो हमारा सेकंड रूल दे रखा है बोथ के बाद हमेशा एंड का प्रयोग होता है, ना कि इसके बाद हम लोग एल्स या फिर बट या फिर एज वेल एज का यूज़ करते हैं। तो आप लोग याद रखिएगा, बोथ के बाद हम लोग हमेशा एंड का प्रयोग करते हैं, ना कि एल्स, बट या फिर एज वेल एज का। और कहीं ना कहीं हमारा जो बोथ और एंड है ये सेम पार्ट ऑफ स्पीच वाला, आ, वर्ब या फिर कह सकते हैं ऑब्जेक्ट या फिर जो हमारा सब्जेक्ट दे रखा है वो लेता है। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं बोथ रेखा एंड शीला, तो कहीं ना कहीं बोथ के साथ हमारा यहाँ पर नाउन आया रेखा, और देखिए एंड के बाद भी हमारा नाउन आया, तो कहीं ना कहीं सेम पार्ट ऑफ स्पीच लेता है। तो both Rekha and Sheila have gone out. तो आप लोगों ने देखा ना, बोथ के बाद हमारा क्या आया, एंड आया, और कहीं ना कहीं बोथ के साथ हमारी जो प्लूरल जो हेल्पिंग वर्ब आती है वो भी प्लूरल की आती है। तो both Rekha and Sheila have gone out.
तो चलिए हमारा थर्ड रूल दे रखा है, Scarcely या फिर Hardly के बाद व्हेन या फिर बिफोर का प्रयोग होता है। तो आप लोग याद रखिए Scarcely या फिर Hardly के बाद हमेशा व्हेन या फिर बिफोर का यूज़ होता है एज अ Conjunction में। तो चलिए इसका example देख लेते हैं। हमारा वर्ड दे रखा है Scarcely और कहीं ना कहीं इसके बाद जो हमारा सेंटेंस बनता है वो इंटेरोगेटिव बनता है। तो Scarcely फिर आ जाएगी हमारी helping verb had he gone out of the office, फिर हमारा देखिए Conjunction आ गया when it began to rain. तो हमारा सेंटेंस क्या बना, Scarcely और Hardly के बाद हम लोग हमेशा व्हेन या फिर बिफोर का यूज़ करते हैं। तो Scarcely had he gone out of the office या फिर हम लोग कह सकते हैं व्हेन या कह सकते हैं before it began to rain. तो चलिए हम लोग अपने फोर्थ रूल की बात कर लेते हैं, लेस्ट। और कहीं ना कहीं आपको पता होगा लेस्ट से हर बार एक क्वेश्चन बन जाता है किसी ना किसी हमारे सेट में। तो लेस्ट के बाद हमेशा हम लोग शुड का प्रयोग करते हैं और इसके साथ नॉट का प्रयोग नहीं करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं, अ, हमारे निगेटिव सेंस देता है। लेस्ट का मीन्स होता है कहीं ऐसा ना हो, तो कहीं ना कहीं ये निगेटिव वर्ड दे रखा है, तो इसके साथ हम लोग सेंटेंस में नॉट का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और लेस्ट के बाद हमारा क्या आता है, शुड हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं। तो देखिए हमारा example दे रखा है वर्क हार्ड लेस्ट, हमारा आ गया ना यू शुड फेल, यानी कहीं ना कहीं कठिन परिश्रम करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम फेल हो जाओ। तो कहीं ना कहीं हमारे इस लेस्ट में वर्ड का हमारा मीनिंग निकल रहा है, कहीं ऐसा ना हो, तो यानी निगेटिव निकल रहा है, इसलिए हम लोग इसके साथ नॉट का प्रयोग नहीं करेंगे। तो लेस्ट के बाद हमारी हेल्पिंग वर्ब कौन सी आई, शुड आई है। तो आप लोग याद रखिए लेस्ट के बाद हमेशा शुड का प्रयोग करते हैं। तो चलिए हमारा फिफ्थ नंबर पर रूल दे रखा है, रैदर तथा अदर के बाद हमेशा देन का यूज़ होता है। तो आप लोग याद रखिए अगर सेंटेंस में रैदर आ जाए या अदर आ जाए और इसके बाद अगर हमें Conjunction का यूज़ करना हो तो उस जगह पर हम लोग सिर्फ देन Conjunction का यूज़ करेंगे। तो चलिए example देख लेते हैं। She has no other choice than to go there. तो देखा आपने शी हैज़ नो अदर आ गया ना हमारा अदर, तो अदर के साथ हम लोग कौन सा Conjunction का यूज़ करेंगे, देन का यूज़ करेंगे। तो अदर आ जाए या फिर रैदर आ जाए तो इसके बाद हमारा जो Conjunction यूज़ होगा वो देन यूज़ होगा। और आपको पता होना चाहिए कि हमारा जो Conjunction होता है वो सब्जेक्टिव केस लेता है और जो हमारा प्रीपोजिशन होता है वो कहीं ना कहीं ऑब्जेक्टिव केस लेता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो चलिए हमारा सिक्स नंबर पर रूल दे रखा है, वेदर के बाद हमेशा और का प्रयोग होता है। तो आप लोग याद रखिए वेदर के बाद हमेशा हम लोग किसका यूज़ करते हैं, और Conjunction का यूज़ करते हैं। तो देखिए इस-, इसका example दे रखा है, I don't care whether they go और स्टे। नॉट ओनली, ओहो ये आपके एग्जाम में बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि आपके एग्जाम में हर बार एक क्वेश्चन इससे बनता जरूर है। नॉट ओनली बट आल्सो से, बोथ डॉट डॉट एंड से, नाइदर डॉट डॉट नॉर से, आइदर डॉट डॉट और से। तो कहीं ना कहीं Conjunction टॉपिक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसका पढ़ लेते हैं हम लोग जो कुछ रूल है हमारा। नॉट ओनली के बाद हमेशा बट आल्सो का प्रयोग होता है, और आपने पढ़ा भी होगा not only dot dot but also both dot dot and, कहीं ना कहीं आपने पढ़ रखा होगा। तो नॉट ओनली के बाद हमेशा बट आल्सो का यूज़ होता है और इनके द्वारा हम एक प्रकार के शब्दों यानी सब्जेक्ट्स, ऑब्जेक्ट्स, वर्ब आदि को जोड़ा जाता है। यानी इसका कहने का मतलब है नॉट ओनली के साथ और बट आल्सो के साथ सेम पार्ट ऑफ स्पीच का वर्ड यूज़ किया जाता है। अगर नॉट ओनली के साथ यहाँ पर हमारा नाउन यूज़ किया गया है तो बट आल्सो के साथ भी नाउन यूज़ करेंगे। नॉट ओनली के साथ अगर वर्ब यूज़ करी गई है तो बट आल्सो के साथ भी हम लोग वर्ब का यूज़ करेंगे। तो आप लोग याद रखिए नॉट ओनली और बट आल्सो के साथ सेम पार्ट ऑफ स्पीच का वर्ड यूज़ किया जाता है। तो चलिए इसका example देख लेते हैं। He not only educated his nephew but also set him up in business. तो देखा आपने नॉट ओनली आया और इसके तुरंत बाद हमारा बट आल्सो आया, और कहीं ना कहीं नॉट ओनली के साथ हमारी सेम पार्ट ऑफ स्पीच की वर्ब यूज़ होती है। तो देखा आपने नॉट ओनली के साथ हमारा यहाँ पर एजुकेटेड आया वर्ब, और कहीं ना कहीं आप लोग देख पा रहे होंगे बट आल्सो के साथ हमारी वर्ब कौन सी आई, सेट आई। तो आप लोगों ने देख लिया कि नॉट ओनली बट आल्सो के साथ सेम पार्ट ऑफ स्पीच का वर्ड यूज़ होता है, और नॉट ओनली के तुरंत बाद नॉट ओनली के साथ हमारा क्या आता है, बट आल्सो आता है। यानी उसने अपने भतीजे को ना केवल एजुकेटेड किया बट आल्सो उसको बिजनेस में भी लगा दिया, सेट कर दिया। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट रूल की बात कर लेते हैं जो कि हमारा एट नंबर पर दे रखा है, neither dot dot nor either dot dot और। ये आपकी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे भी ये क्वेश्चन बनता जरूर है। तो नाइदर के साथ हमेशा नॉर का यूज़ होता है और आइदर के साथ हमेशा और का यूज़ होता है, और इनके द्वारा एक ही प्रकार के शब्दों का जोड़ा जाता है। यानी इसके साथ भी हमारा सेम पार्ट ऑफ स्पीच का वर्ड यूज़ होगा। अगर नाइदर के साथ न-, हमारा नाउन आ रहा है तो नॉर के साथ भी हमारा नाउन ही आएगा और आइदर के साथ भी यही लागू होता है। तो चलिए हम लोग इसका example देख लेते हैं। How do you say that neither, हमारा वर्ड क्या आ गया, हमारा नाइदर आ गया। How do you say that neither he, हमारा क्या यूज़ हुआ, सब्जेक्ट यूज़ हुआ है नॉर, फिर देखिए सब्जेक्ट यूज़ हुआ रमेश। तो हमारे दोनों यहाँ पर प्रोनाउन यूज़ किए गए हैं, यहाँ पर ही हमारा प्रोनाउन है और यहाँ पर हमारा रमेश कहीं ना कहीं प्रोनाउन यानी सब्जेक्ट का वर्क कर रहा है। तो मैंने बताया अगर इसके साथ सब्जेक्ट आ रहा है तो उसके साथ भी हमारा सब्जेक्ट ही आएगा। तो how do you say that neither he nor Ramesh has qualified in the examination. तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट रूल की बात कर लेते हैं। तो चलिए हमारा नाइन्थ नंबर पर रूल दे रखा है, अंटिल का प्रयोग समय में होता है, यानी अंटिल का प्रयोग वर्क, अ, कह सकते हैं टाइम में होता है, और इसका मीन्स होता है जब तक नहीं। अंटिल का मीन्स क्या होता है, जब तक नहीं के लिए, तथा अनलेस का प्रयोग शर्त यानी शर्त में होता है। तो आप लोग याद रखिए अंटिल का मीन्स हमारा समय से होता है और अनलेस का मीन्स हमारा शर्त से होता है, जिसका मीन्स होता है यदि नहीं के लिए होता है। तो आप लोग याद रखिए। और अंटिल या जो हमारा अनलेस है इसके साथ नॉट का प्रयोग नहीं होता, क्योंकि आप लोग देख पा रहे होंगे इन दोनों में कहीं ना कहीं नहीं आ रहा है, यदि नहीं और जब तक नहीं। अंटिल का मीन्स जब तक नहीं और अनलेस का मीन्स यदि नहीं, तो कहीं ना कहीं नेगेटिव सेंस दे रहे हैं, इसलिए हम लोग सेंटेंस में इसके साथ नॉट का यूज़ नहीं करेंगे। तो चलिए इसका example देख लेते हैं। They can not do well unless they work hard. तो आपने देखा अनलेस के बाद जो हमारा सेंटेंस आ रहा है वो कहीं ना कहीं सिंपल फॉर्म में है, क्योंकि अनलेस का खुद ही मीन्स हमारा निगेटिव से निकलता है, यानी वे अच्छा नहीं कर सकते यदि उन्होंने कठिन परिश्रम नहीं किया। तो आप लोग इसका मीन समझ गए होंगे, यानी अनलेस और अंटिल हमारे दोनों ही निगेटिव में यूज़ होते हैं, और अंटिल का मीन्स जब तक नहीं और अनलेस का मीन्स हमारा यदि नहीं से होता है।
नंबर टेन पर, दस नंबर पर हमारा दे रखा है सच के बाद सामान्यतः एस का प्रयोग होता है। तो फ्रेंड्स सच के साथ एक एक्सेप्शन भी है, तो उसे भी हम लोग अभी बात करेंगे। तो सबसे पहले सच के साथ हम लोग एस का प्रयोग करेंगे। तो she is not such a good dancer as we expected. तो कहीं ना कहीं आपने देखा हमारा यहाँ पर सच आया, उसके साथ हमारा Conjunction क्या आया, एज आया। तो यहाँ पर हमारा सच के साथ एज का यूज़ होगा। तो चलिए इसका एक्सेप्शन दे रखा है, लेकिन सच के बाद दैट का प्रयोग होता है यदि वाक्य से कारण या फिर परिणाम का बोध हो। यानी सच के बाद हम लोग दैट का प्रयोग कब करेंगे, यदि सेंटेंस से आपका कोई कारण निकल रहा हो या फिर कोई रिजल्ट निकल रहा हो तो उस जगह पर हम लोग सच के साथ दैट का प्रयोग करेंगे, वरना सच के साथ हम लोग एज का प्रयोग करेंगे। तो आप लोग इसे भी याद रखिए। तो चलिए हमारा नेक्स्ट रूल दे रखा है इलेवन नंबर पर, because since as soon as के बाद देयरफॉर या दस का प्रयोग नहीं होता है। तो आप लोग याद रखिए आपके सेंटेंस में अगर because since as soon as या एज आ रहा है एज अ Conjunction, तो इनके बाद हम लोग देयरफॉर या दस का प्रयोग नहीं होता है। तो आप लोग इन बातों को याद रखिए और आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं देयरफॉर या दस लगकर ही आएगा। तो इसका example दे रखा है, as soon as he open the old wooden box then a rat jumped out of it. तो कहीं ना कहीं हमने देखा यहाँ पर हमारा एज सुन एज यूज़ किया गया और इसके बाद कहीं ना कहीं हमारा Conjunction then आया है, ना कि देयरफॉर या दस। तो आप इन बातों को याद रखिए। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट रूल की बात कर लेते हैं। द सेम के बाद हमारा रिलेटिव प्रोनाउन दैट या एस का प्रयोग होता है। तो आप लोग याद रखिए अगर सेंटेंस में हमारा द सेम आ रहा है तो इसके बाद हम लोग दैट या फिर एस का प्रयोग कर लेते हैं। तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं दैट का प्रयोग कहाँ करते हैं और एस का प्रयोग कहाँ करते हैं। जहाँ पर हमारा सेंटेंस में जो वर्ब है बिल्कुल स्पष्ट हो उस जगह पर हम लोग दैट का प्रयोग करेंगे, और जहाँ वर्ब स्पष्ट ना हो वहाँ पर हम लोग एस का प्रयोग करेंगे। तो चलिए इसका example देख लेते हैं। She is the same girl that met me yesterday, यानी यह वही गर्ल है दैट मेट मी यस्टरडे जो मुझे कल मिली थी। तो कहीं ना कहीं गर्ल बिल्कुल सेम है और वही मुझे कल मिली थी। तो यहाँ पर हमारा जो वर्ब है वो स्पष्ट है, तो द सेम आया ना, इसके बाद हमारा क्या आया, हमारा दैट आया। तो चलिए इसका एक जो हमारा नेक्स्ट example है उसे देख लेते हैं। वही हमारा एक्सेप्शन लिखा, यदि वाक्य में वर्ब स्पष्ट ना हो तो एस का प्रयोग करते हैं। जैसा कि this is the same pen as mine, यानी यह बिल्कुल वही पेन है जैसा कि मेरा। तो कहीं ना कहीं आप लोग देख पा रहे होंगे सेम द सेम हमारा यूज़ किया गया है और इसके बाद एस का प्रयोग किया गया है, क्योंकि यहाँ पर वर्ब स्पष्ट नहीं है। यानी पेन जो है कहीं ना कहीं वो उसी तरीके से दो टाइप के भी पेन हो सकते हैं और कई प्रकार के हो सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही पेन। लेकिन जो हमारी गर्ल थी वो कहीं ना कहीं सेम नहीं हो सकती है, बिल्कुल वैसी ही। तो this is the same pen as mine, तो आप लोग याद रखिएगा इसे भी। तो चलिए हमारा थर्टीन नंबर पर रूल दे रखा है, इल्स के बाद बट का प्रयोग होता है, देन का नहीं। तो आप लोग याद रखिए इल्स के साथ हमें देन लगा के दे देता है Conjunction, बट वहाँ पर बट Conjunction का प्रयोग किया जाता है। तो आप लोग याद रखिए इल्स के बाद बट का प्रयोग होता है, देन का नहीं। तो चलिए इसका example देख लेते हैं। I want nothing else but. तो देखिए आपने I want nothing else but to meet her, यानी मैं और कुछ नहीं जानता, इल्स बट यानी कहीं ना कहीं उससे क्या चाहता हूँ, सिर्फ मिलना चाहता हूँ। तो देखा आपने इल्स के बाद हमारा बट का प्रयोग होता है, देन का नहीं। तो आप लोग इसे याद रखिए। चलिए हमारा 14 नंबर पर हमारा रूल दे रखा है, नॉट या नेवर के बाद और का प्रयोग होता है, नॉर का नहीं। तो आप लोग याद रखिए नॉट और नेवर के साथ हमें नॉर लगा के दे देता है, बट वहाँ पर हम लोग सिर्फ और का प्रयोग करते हैं। तो we have never met her और रिटन टू हर। तो आपने देखा यहाँ पर हमारा नेवर का यूज़ किया गया है, तो इसके साथ जो हमारा Conjunction आएगा वो और आएगा। तो आप लोग याद रखिए नॉट या नेवर के साथ हमारा और Conjunction का यूज़ होता है, ना कि नॉर का। तो चलिए हमारा जो हमारा लास्ट, लास्ट का हमारा जो 15 नंबर पर दे रखा है, उसके बाद एक और दे रखा है हमारा रूल। तो सो डॉट डॉट एस का प्रयोग निगेटिव वाक्यों में होता है, जबकि एस डॉट डॉट एस का प्रयोग निगेटिव तथा अफर्मेटिव दोनों वाक्यों में होता है। तो आप लोग याद रखिए सो डॉट डॉट एस का प्रयोग हमारा निगेटिव में होगा और जो हमारा एस है, एस डॉट डॉट एस है, वो निगेटिव और अफर्मेटिव दोनों में होता है। तो चलिए इसका एक example देख लेते हैं। He is as good as Avinash. तो कहीं ना कहीं हमारा सेंटेंस अफर्मेटिव है, इसमें निगेटिव वर्ड का यूज़ नहीं किया गया। और हमें बताया अफर्मेटिव और निगेटिव में एक यूज़ होता है जो कि है एस डॉट डॉट एस। तो कहीं ना कहीं ही एज गुड एज अविनाश, तो ये हमारा सेंटेंस अफर्मेटिव था, तो इसे हम लोग पहचान गए कि एस डॉट डॉट एस का प्रयोग करेंगे। और अगर निगेटिव होगा तो हम लोग सो डॉट डॉट एस का प्रयोग करेंगे। He is not so good as Avinash. तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा नॉट आया, यानी हमारा निगेटिव वर्ड आ गया, तो यहाँ पर सो डॉट डॉट एस का प्रयोग किया गया है। तो he is not so good as Avinash, ये हमारा निगेटिव हो जाएगा। तो चलिए हमारा 16 नंबर पर जो, जो हमारा लास्ट रूल है उसे देख लेते हैं। नो सूनर के बाद हमेशा देन का प्रयोग होता है, व्हेन, देन, बट, दैट आदि का नहीं होता है। तो आप लोग याद देखिए नो सूनर डॉट डॉट के बाद हमेशा हमारा देन Conjunction यूज़ होता है और इसके बाद कहीं ना कहीं जो हमारा सेंटेंस बनेगा वो इंटेरोगेटिव में बनता है। No sooner had he reached home than she left. तो कहीं ना कहीं आपने देखा नो सूनर के बाद हमारा डॉट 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 क्या है, हमारा देन का Conjunction का प्रयोग किया गया। तो कहीं ना कहीं ये सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो चलिए इसका एक बार जल्दी से हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। तो देखिए आपको मैंने Conjunction बताया, जो दो सेंटेंस या फिर दो वर्ड को ऐड करता है उसे हम लोग Conjunction कहते हैं। और आल्दो या दाओ के बाद हमेशा येट या कॉमा का प्रयोग होता है। तो आल्दो के बाद हमारा किसका प्रयोग होगा, येट या कॉमा का, और दाओ के बाद भी हमारा येट या कॉमा का प्रयोग होता है। बोथ के बाद हमेशा एंड का प्रयोग होता है और इसके साथ सेम पार्ट ऑफ स्पीच आती है। तो बोथ के बाद हमेशा किसका प्रयोग होगा, एंड का, ना कि else but as well as का। तो आप लोग इसे भी याद रखिए। चलिए हमारा थर्ड नंबर, Scarcely Hardly के बाद व्हेन या बिफोर का प्रयोग किया जाता है। तो आप लोग याद रखिए Scarcely और Hardly के बाद व्हेन या बिफोर का प्रयोग किया जाता है। तो चलिए हम लोग इसका नेक्स्ट रूल देख लेते हैं। लेस्ट के बाद हमेशा शुड का प्रयोग होता है, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेस्ट के बाद हमेशा शुड का प्रयोग होता है और इसके साथ नॉट का प्रयोग नहीं करते, क्योंकि लेस्ट का मीन्स कहीं ऐसे ऐसा ना हो से ही होता है। तो चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट रूल की। रेदर तथा अदर के बाद हमेशा देन का प्रयोग किया जाता है। तो रेदर तथा अदर के बाद देन का प्रयोग होता है। वेदर के बाद हमेशा और का प्रयोग होता है और यहाँ पर हमारा वेदर दे रखा है जिसका मीन्स यदि से होता है। तो वेदर के साथ हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, और का प्रयोग करते हैं। तो चलिए हम लोग इसका नेक्स्ट रूल देख लेते हैं।
नॉट ओनली के बाद बट आल्सो का प्रयोग होता है और इनके साथ भी same part of speech use करी जाती है। तो आप लोग याद रखिए नॉट ओनली के बाद बट आल्सो और नाइदर डॉट डॉट नॉर और आइदर डॉट डॉट और का प्रयोग होता है और इसके साथ भी same part of speech use करी जाती है। तो आप लोग इसे भी याद रखिए, ये भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अनटिल तथा अनलेस दोनों ही हमारे निगेटिव होते हैं और अनटिल का जो हमारा प्रयोग होता है वो समय में होता है, जिसका मीन्स होता है जब तक नहीं, और अनलेस का मीन्स हमारा कहीं ना कहीं यदि से होता है और कहीं ना कहीं ये भी निगेटिव होता है, यानी शर्त से होता है। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट रूल की बात कर लेते हैं। सच के बाद एस का प्रयोग होता है और सच के बाद हमेशा कभी-कभी दैट का प्रयोग भी कर लेते हैं। तो सच के साथ एस का प्रयोग होता है और सच के साथ दैट का प्रयोग कब होता है, जब हमारा वाक्य में कारण या फिर परिणाम का बोध हो रहा हो। तो आप लोग याद रखिए सच के बाद एस का प्रयोग होता है, लेकिन दैट का प्रयोग कब होगा, जब कारण या परिणाम का बोध हो रहा हो। तो चलिए हमारा नेक्स्ट रूल दे रखा है बिकॉज, सिंस, एज या फिर एज सून के बाद देयर फॉर या दस का प्रयोग नहीं होता है और कहीं ना कहीं आपके सेंटेंस में यही लग किया जाता है। तो because, since, as soon as के बाद देयर फॉर या दस का प्रयोग नहीं होता है। चलिए हमारा ट्वेल्व नंबर पर दे रखा है द सेम के बाद रिलेटिव प्रोनाउन दैट या एज आता है और मैंने आपको अभी बताया था द सेम के बाद क्या आएगा हमारा दैट या फिर हमारा एज आएगा। अगर हमारी वर्ब क्लियर है तो उसके साथ दैट आएगा द सेम के साथ, और अगर वर्ब क्लियर नहीं है तो उसके साथ हमारा एज आ जाएगा। चलिए हमारा नेक्स्ट रूल दे रखा है इल्स के बाद बट का प्रयोग होता है देन का नहीं। तो इल्स के बाद हमारा किसका प्रयोग होता है, बट का, देन का प्रयोग नहीं होता, आप लोग याद रखिएगा। और नॉट या नेवर के साथ हमारा और का प्रयोग होता है, ना कि नॉर का, क्योंकि कहीं ना कहीं नॉट और नेवर हमारे निगेटिव है तो इसके साथ हम लोग और का प्रयोग करते हैं, नॉर का प्रयोग नहीं करेंगे। तो आप लोग इसे याद रखिए, नॉट नेवर के साथ और का प्रयोग होता है, नॉर का नहीं होता है। तो चलिए हमारा नेक्स्ट रूल दे रखा है सो के साथ डॉट डॉट एस का प्रयोग हो रहा है तो सेंटेंस कहीं ना कहीं निगेटिव होगा, और अगर एस डॉट डॉट एस प्रयोग हो रहा है तो कहीं ना कहीं सेंटेंस हमारा निगेटिव अफर्मेटिव दोनों में हो सकता है। तो सो डॉट डॉट एस हमारा निगेटिव सेंटेंस में आता है, आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट रूल दे रखा है नो सूनर के बाद हमेशा देन का प्रयोग किया जाता है, व्हेन, देन, बट, दैट आदि का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो नो सूनर के साथ किसका प्रयोग किया जाता है, देन का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार जितने भी हमारे Conjunction के जो हमारे कह सकते हैं जो ऊपर ऊपर के जो हमारे रूल थे वो हम लोगों ने क्लियर कर लिए कि कौन से Conjunction हमारा कौन सा Conjunction आता है, और आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन इससे बनता है। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।